नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज की वीडियो के अंदर मैं आपको हिस्ट्री के 10 क्वेश्चंस के बारे में बताने वाला हूं, जो कि आज के टॉप 10 क्वेश्चंस होने वाले हैं, जो आपके जो कि आपकी हिस्ट्री के अंदर से कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के अंदर पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। मैं अपनी पिछली वीडियो में टॉप 10 क्वेश्चंस के बारे में बता चुका हूं। पिछले दो दिन से लगातार हम इसी पर डिस्कस कर रहे हैं और आज ही हमारी तीसरी वीडियो होने वाली है जिस पर हम बात करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 से, जिसमें कि मैं पिछले 10 क्वेश्चंस पहले बता चुका हूं। तो क्वेश्चन नंबर 11 है कि जैन साहित्य को क्या कहते हैं। तो दोस्तों जैन साहित्य को जो है क्या कहा जाता है? आगम। जैन साहित्य को आगम के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद आता है आपका क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह आपके लिए है कि जैन साहित्य की रचना किस भाषा में हुई है। तो दोस्तों इसका उत्तर है कि जैन भा जैन साहित्य सॉरी जो जैन साहित्य है उसकी जो रचना है वो प्राकृत भाषा में हुई है। ये एक अलग प्रकार की भाषा होती है जो कि इसमें लिखने के लिए इस्तेमाल में ली गई है। क्वेश्चन नंबर तेरह है आपके लिए कि इतिहास का पिता किसे कहते हैं। ये आपको अगर पता है तो बहुत अच्छी बात है, आप हमें कमेंट के माध्यम से भी बता सकते हैं, अपनी <clears throat> तैयारी कर सकते हैं। इसका उत्तर है हेरोडोटस। इसके बाद आता है आपका क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह है आपके लिए कि हेरोडोटस की प्रसिद्ध पुस्तक का नाम क्या है। तो दोस्तों हेरोडोटस की जो प्रसिद्ध पुस्तक है उसका नाम हिस्टोरिका है और आप इस पुस्तक के बारे में आपने ज़रूर सुना होगा अगर आपने हिस्ट्री को कभी भी पढ़ा है ट्वेल्थ क्लास के बाद, यानी बीए में पढ़ा है, एमए में पढ़ा है, अगर आपने हिस्ट्री सब्जेक्ट लिया हुआ है ऑप्शनल के रूप में तो आपने हिस्टोरिका और हेरोडोटस के बारे में ज़रूर पढ़ा होगा। अगर नहीं भी पढ़ा है तो आज आपने पढ़ लिया है, आप आपको इसके बारे में और ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं अलग से कहीं भी, इसके बारे में आपको पता चल चुका है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है आपके लिए, अज्ञात लेखक की रचना का नाम क्या है। तो दोस्तों जो अज्ञात लेखक की रचना है उसका नाम है Periplus of the Erythraean Sea. एक बार फिर से मैं आपको रिपीट करके बता दूं, जो अज्ञात लेखक है उनकी रचना का जो नाम है उसका नाम है Periplus of the Erythraean Sea. Question number सोलह आपके लिए आया है, Periplus of the Erythraean Sea में जो अज्ञात की पुस्तक है उसको पढ़ने में क्या मिलता है आपको, क्या पढ़ने के लिए मिलता है उसमें। तो दोस्तों उसमें बंदरगाह और वाणिज्यिक गतिविधियों के बारे में पढ़ने के लिए मिलता है। इसके बाद आता है आपका क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह कहता है कि फाह्यान की प्रसिद्ध रचना का नाम क्या है। तो फाह्यान की जो प्रसिद्ध रचना है उसका नाम है फो क्यो की। इसे आप बहुत ही आसानी के साथ इस जो है माइंड में रख सकते हैं, ये आपको याद हो जाएगा। फो क्यो की फाह्यान मिलते जुलते ही शब्द हैं। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर अट्ठारह आपके लिए। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह कहता है a record of the Buddhist countries पुस्तक के लेखक का नाम क्या है। यानी एक बुक है a record of the Buddhist countries, ये बुक है और इसके जो लेखक हैं बुक के उनका नाम क्या है। अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, अन्यथा इसका इनके जो लेखक हैं उनका नाम है फाह्यान। इसके बाद आता है आपका क्वेश्चन नंबर उन्नीस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस कहता है कि वेनसांग के यात्रा वृत्तांत का नाम क्या है। तो दोस्तों वेनसांग के जो यात्रा वृत्तांत हैं उसका नाम है सी यू की। इसे भी आप बड़े ही आराम के साथ याद कर सकते हैं।
इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर 20 आपके लिए, essay on the western world यात्रा वृत्तांत के लेखक का नाम क्या है? यानी एक बुक्स है ये एसे ऑन वेस्टर्न वर्ल्ड जो कि यात्रा वृत्तांत के ऊपर है पूरी, जो इसका मेन ये है। तो इसके जो लेखक है उनका नाम आपको पता है तो बताइए, नहीं पता है तो हम बता देते हैं। इस पुस्तक के जो लेखक है उनका नाम है वेन सांग। इसके बाद आपके लिए आता है क्वेश्चन नंबर 21, अल बरूनी की रचना का नाम क्या है? अल बरूनी लेखक हैं और उनकी रचना के आपको नाम पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तो हम बता देते हैं। अल बरूनी की जो रचना है उसका नाम है तहकीक ए हिंद। इसके बाद आता है आपके लिए क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 आपको कहता है कि गुप्तोत्तर कालीन समाज का विविधतापूर्ण विवरण किसमें मिलता है? यानी पुस्तक है, किस पुस्तक में ये वर्णन मिलता है जिसमें कि गुप्तोत्तर कालीन समाज का विविधतापूर्ण वर्णन की विवरण किया गया हो? तो इसका उत्तर है कि तहकीक ए हिंद में। तहकीक ए हिंद जो पुस्तक है उसमें गुप्तोत्तर कालीन समाज का विविधतापूर्ण तरीके से विवरण मिलता है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, घंटे का बटन जरूर दबाएं और हमारे चैनल से जुड़े रहें। इसी तरीके से आपको स्टेप बाय स्टेप एक एक सब्जेक्ट टॉपिक के ऊपर वीडियो मिलती रहेगी। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।